हेलो दोस्तों, welcome. इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ विज्ञान के चैप्टर नंबर एट गति अर्थात Motion, इसके MCQs करेंगे। MCQs हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखे हैं, तो आप किसी भी मीडियम के स्टूडेंट हैं इस वीडियो का पूरा लाभ उठा सकते हैं। एक playlist आप डिस्क्रिप्शन में देखेंगे, उसको क्लिक करेंगे तो वहाँ पे आपको बाकी चैप्टर के MCQs के videos प्राप्त हो जाएंगे। तो शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है। तो क्वेश्चन ये है कि कोई कण है, कोई पार्टिकल है, त्रिज्या आर के वृत्ताकार पथ में गमन करता है, यानी एक वृत्ताकार पथ है और उस पर वो चलता है। अब क्वेश्चन ये है कि आधा वृत्त पूरा करने के बाद, यानी वो यहाँ से उसने चलना शुरू किया और बिल्कुल सामने पहुंचा, आधा वृत्त पूरा करने के बाद इसका विस्थापन क्या होगा? तो यानी यहाँ से उसने चलना शुरू किया और यहाँ तक वो पहुंचा, तो उसका विस्थापन क्या होता है? तो प्रारंभिक स्थिति से जो उसकी अंतिम स्थिति है उसके बिल्कुल बीच की सबसे न्यूनतम दूरी को विस्थापन कहते हैं। तो अब हमें ये बताना है कि ए और बी के बीच की दूरी क्या है, यानी शॉर्टेस्ट डिस्टेंस जो उसकी न्यूनतम दूरी ए, ए और बी के बीच है वो क्या है। तो बहुत आसान है, देखो इसकी त्रिज्या आर है, तो ये आर है, ये आर है, तो टोटल जो विस्थापन है वो हो गया टू are. तो इसका आंसर है सी, विस्थापन है टू are. यहाँ पे अगर पूछा होता, यानी ये तो विस्थापन पूछा है, लेकिन विस्थापन की जगह पे अगर ऐसा पूछा होता कि दूरी कितनी तय की गई है, यानी अगर दूरी पूछी होती तो दूरी में क्या है, जितना एक्चुअल में चलता है वो हम लिखते हैं। यानी दूरी के, अगर हम दूरी की बात करें तो दूरी ये पूरी होती, उस केस में हम जो परिधि होती है उसका हाफ करते तो वो आंसर पाई आर आ जाता। तो ये पाई आर दूरी है, लेकिन जो विस्थापन है वो प्रारंभिक अवस्था और अंतिम अवस्था के बीच की सबसे न्यूनतम शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, न्यूनतम दूरी होती है, इसलिए सीधी रेखा हम खींचते हैं और ये विस्थापन टू are आ चुका है। ऑप्शन सी करेक्ट है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर है एक पिंड यू वेग से ऊर्ध्वाधर ऊपर फेंका जाता है तो सबसे ऊंची कितना वो पहुंचेगा, यानी उसके अधिकतम ऊंचाई क्या होगी जहां पे वो पहुंचेगा। तो आपने किसी को ऊपर फेंका और वो यहाँ तक ऐसे गया, इसकी ऊंचाई एच है और आपने यू वेग से उसको ऊपर फेंका है। तो देखो जब आप किसी को ऊपर फेंकते हैं तो सबसे जब ऊपर पहुंचता है, वो टॉप पे पहुंचता है, तो उसकी अंतिम वेग जो उसका होता है, फाइनल वेलोसिटी, वो ज़ीरो हो जाती है। ये तो आपको पता होगा भाई, ज़ीरो हुई है तभी तो एंड में पहुंचा हो, नहीं तो चलता रहता ना। तो जब वो मैक्सिमम हाइट में पहुंच जाता है तो उसके बाद वेग ज़ीरो हो जाता है। तो हम यहाँ पे यही चीज़ को, इसको ध्यान में रखेंगे। और अब, और आपको, आपको पता है कि जब किसी चीज़ को आप ग्रेविटी के अंडर में आप फेंकते हैं तो जो एक्सेलरेशन है यानी त्वरण उसका जो होता है वो जी होता है, ठीक है ना। तो ए यहाँ पर हम जी लेंगे। तो अब ऐसा कौन सा फॉर्मूला है, यानी गति के जो तीन इक्वेशन होती हैं, तीन समीकरण, इस, इसमें कौन सा फॉर्मूला ऐसा होता है जिसमें u है, जिसमें h है, जिसमें v है और जिसमें a है? तो वो होता है तीसरा वाला, यानी v square is equal to u square plus two A S. अब यहाँ पर जो v है वो तो ज़ीरो है, u तो u है प्लस टू। अब जो a है वो यहाँ पे माइनस जी आएगा क्योंकि ऊपर की ओर फेंका जा रहा है तो माइनस जी आएगा, अगर नीचे की ओर फेंका जाता तो प्लस जी आता, और s यानी दूरी जो है डिस्टेंस वो हाइट आ जाएगा। तो यहाँ पर zero is equal to U square minus two G H, जो टू जी एच है वो हो जाएगा you square, और इस तरह से हम जो एच है वो निकाल सकते हैं U square upon two G, और हमारा आंसर है बी, ऑप्शन बी करेक्ट है। ओके, I hope आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। तीसरा क्वेश्चन है, किसी गतिमान पिंड के लिए विस्थापन तथा दूरी का आंकिक अनुपात क्या होता है? देखो, जो विस्थापन होता है वो हमेशा या तो दूरी से कम होता है या उसके बराबर होता है, कभी दूरी से अधिक तो कभी नहीं हो सकता। तो अगर आप दूरी को नीचे लेके आ जाओगे तो ये हो जाएगा विस्थापन बटे दूरी, और ये आ जाएगा लेस देन वन। तो आप देख सकते हैं ना, विस्थापन और दूरी का जो अनुपात है ये एक से बराबर है या कम है, तो इसका ऑप्शन डी करेक्ट है। बराबर तब होता है जब कोई वस्तु एकदम सीधी रेखा में चलती है, तो उस अवस्था में हम कहते हैं कि जो डिस्प्लेसमेंट है और डिस्टेंस है, यानी विस्थापन और दूरी दोनों इक्वल होते हैं, दोनों ही बराबर होते हैं। लेकिन अगर वो थोड़ा सा भी तिरछा चल गया तो इस केस में विस्थापन कम हो जाएगा, क्योंकि विस्थापन तो बिल्कुल सीधी रेखा ही रहेगी ना, और जो दूरी है वो तो ज़्यादा ही होती है, इसलिए विस्थापन या तो दूरी के बराबर होगा या उससे कम होगा, कभी दूरी से अधिक नहीं हो सकता, इसलिए ऑप्शन डी करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर फोर है, यदि किसी पिंड का विस्थापन समय के वर्ग के अनुक्रमानुपाती है तो वस्तु गमन करती है, यानी जो उसका विस्थापन है ये अनुक्रमानुपाती है समय के वर्ग के, विस्थापन समय के वर्ग के अनुक्रमानुपाती है। पहली बात तो यह है कि इसका ऑप्शन बी करेक्ट है, एक समान त्वरण, यानी यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, यानी जो उसका त्वरण है ये कांस्टेंट होता है, जो त्वरण ए है वो उसका कांस्टेंट होता है, फिक्स होता है। अब इसे कैसे करेंगे, तो इसके लिए देखो दो तीन तरीके इसको समझने के। पहली बात तो ये कि आपको ये पता होना चाहिए कि जब विस्थापन टाइम पर निर्भर नहीं करता है, यानी वो टाइम पे जब निर्भर नहीं करता है तो इसका मतलब ये है कि वस्तु बिल्कुल रेस्ट में है, यानी चल ही नहीं रही है, स्थिर अवस्था, यानी वस्तु अपनी जगह पर स्थिर है। अगर टाइम के अनुक्रमानुपाती होती है तो इसको हम कहते हैं यूनिफॉर्म Motion, यानी एक समान गति। और जब ये टाइम के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होती है तो उसको हम कहते हैं यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन, यानी एक समान त्वरण। तो बिल्कुल या तो आप इसको सीधा का सीधा ऐसा समझ लो। दूसरा बहुत अच्छा तरीका इसको पहचानने का है कि जो त्वरण होता है उसका जो मात्रक है वो है मीटर प्रति सेकंड का वर्ग, ये आप जानते हैं। और ये जब और त्वरण जो है वो मान लो कि एक कांस्टेंट यहाँ पर एक कोई कोई वैल्यू है, अगर आप एस स्क्वायर का ऊपर मल्टीप्लाई करते हैं तो जो मीटर है ये हो जाता है जो त्वरण की वैल्यू है इंटू एस का स्क्वायर। और तो आप देख सकते हैं ना जो विस्थापन है ये समय यानी सेकंड जो है उसके वर्ग के अनुक्रमानुपाती है। तो यहाँ पे जो मीटर है यानी फ़िलहाल मैं यहाँ पे केवल मात्रक लिख रहा हूँ, वो सेकंड के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, यानी जो विस्थापन है वो टाइम के समय के वर्ग के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, यानी अनुक्रमानुपाती है। तो ये दो तीन तरीके समझने के हैं। I hope आपको ये चीज़ क्लियर समझ आएगी, बट बेस्ट है कि आप इसको याद रखो जो यहाँ पे मैंने लिखा है इस तरह से। इसके बाद बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ पर जो ग्राफ दिया गया है इससे हम क्या निष्कर्ष निकाल सकते हैं? तो ये आप देखिए टाइम यहाँ पर बढ़ रहा है लेकिन जो इसकी आ, इसकी वेलोसिटी है वो बढ़ नहीं रही है। बिल्कुल जो इसका वेग है, इसकी स्पीड है, बिल्कुल नहीं आगे बढ़ रही है, यानी ये एक समान चाल से गति कर रहा है, एक समान गति है ये। तो इसका ऑप्शन ए करेक्ट है, यानी टाइम के साथ इसकी गति नहीं चेंज हो रही है तो इनको इसको हम कहेंगे एक समान गति। ओके, गति कर रहा है। यहीं पे अगर मैं ये कहूँ कि अगर मान लो यहाँ पर v की जगह पे अगर s होता, यानी दूरी और समय का ग्राफ होता, तो मैं कहता कि ये विराम अवस्था में है, लेकिन ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे हम कहेंगे कि ये एक समान गति कर रहा है क्योंकि इसकी जो वेलोसिटी है, इसका जो वेग है, बिल्कुल स्थिर है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, मान लीजिए कोई लड़का 10 मीटर प्रति सेकंड की नियत चाल से चले और नियत चाल से चल रहे मैरी गो राउंड, यानी जो ऐसा गोल गोल घूमता है, इसकी सवारी का आनंद ले रहा है। तो इससे ज्ञात होता है कि लड़का, देखो विराम में है, पहली बात तो विराम में बिल्कुल नहीं है, वो तो गति कर ही रहा है बिना त्वरण के। अच्छा, अब ये देखो, कोई भी चीज़ जब, ध्यान से सुनिए, जब कोई भी वस्तु एक समान चाल से किसी सर्कल में इस तरह से घूमती है, यानी किसी वृत्त पर, वृत्त की परिधि के अलोंग घूमती है एक समान चाल से, तो वहाँ पे क्या-क्या चीज़ें होती हैं। एक तो त्वरण होता है वहाँ पे, ध्यान रखना, त्वरण होता है। कोई भी चीज़ जब सर्कल में घूमती है तो हमेशा त्वरण होता है, इसका ध्यान रखना। एक्सेलरेशन जो होता है वहाँ पर बिल्कुल होता है और बिल्कुल वेग भी यहाँ पर है। तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट है, त्वरित गति में है, यानी एक्सेलरेटेड Motion उसमें हो रहा है। वेग क्या, क्या वेग एक समान है? वेग एक समान बिल्कुल नहीं है। तो जो अगर मैं बात करूं, क्या यहाँ पर एक समान, एक समान वेग है यानी यूनिफॉर्म वेलोसिटी है? बिल्कुल नहीं है, क्योंकि वेग एक समान होने के लिए सीधी रेखा में उसको जाना चाहिए एक ही स्पीड से। अब वेग, क्योंकि वेग जो होता है वो एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, सदिश राशि होती है, तो इसकी दिशा तो हर समय परिवर्तित हो रही है, कभी यहाँ जा रहा है, कभी यहाँ जा रहा है, कभी यहाँ जा रहा है। तो वेग में तो हम दिशा भी देखते हैं ना, तो वेग तो एक समान नहीं है। अगर क्वेश्चन में यह होता कि एक समान त्वरण है, वो भी गलत होता, यानी इसका एक समान त्वरण नहीं है, क्योंकि जो त्वरण होता है हमेशा केंद्र की ओर होता है। कोई चीज़ जब एक समान चाल से चलती है तो उसका त्वरण हमेशा केंद्र की ओर होता है, तो ये इसका त्वरण अंदर की तरफ है। तो त्वरण की जो दिशा है बार-बार परिवर्तित हो रही है, तो एक समान त्वरण भी नहीं है। हाँ, पर त्वरण है, बिल्कुल है, तो इसका ऑप्शन सी करेक्ट है। ओके, अब क्वेश्चन यह है कि जो वीटी ग्राफ है द्वारा घेरा गया क्षेत्रफल किस भौतिक राशि को निरूपित करता है, यानी जिसको निरूपित करता है उसका मात्रक क्या होता है। जब भी हमारे पास कोई ग्राफ होता है और ग्राफ में हमारे पास वीटी जो कर्व है, यानी ये वेलोसिटी है, वेग, और ये टाइम है, समय, इसके नीचे का जो एरिया होता है ये क्या बताता है हमें? ये जो एरिया है ये हमें विस्थापन बताता है। अब इसको हम विस्थापन भी कह सकते हैं और इसको दूरी भी कह सकते हैं, ये दोनों बताता है। और इसका मात्रक आप जानते हैं कि मीटर होता है, तो इसका ऑप्शन बी करेक्ट है। ठीक है, सिंपल। क्वेश्चन नंबर एट, यहां पर चार कार चल रही हैं ए बी सी डी, और ये उनका ग्राफ है, यहां पर आप देख सकते हैं ग्राफ। तो ये हमें बताने कि किसकी स्पीड ज़्यादा है, किसकी स्पीड कम है। देखो बड़ा अच्छा क्वेश्चन है ये, सिंपल क्वेश्चन है और मैं आपको सिंपल तरीके से इसको समझाता हूँ। देखो हम कैसे पता करेंगे कि किसकी स्पीड ज़्यादा है किसकी कम है? तो सीधी सी बात यह है कि जो कम समय में, जो कम समय में ज़्यादा चल गया है उसकी स्पीड ज़्यादा है। तो हम एक काम करते हैं, समय को फिक्स कर देते हैं। समय को मैंने यहाँ पर फिक्स कर दिया है, ये हो गया समय फिक्स। तो ये सी है, ये डी है, ये ए इतना चला, ये। अब आप देखो कौन कितना चला है, कौन ज़्यादा चला है, तो आप आराम से समझ सकते हैं। सबसे अधिक चला है सी इतना, उसके बाद चला है डी उतने टाइम में इतना, इसके बाद चला है ए इतना, और इसके बाद चला है बी इतना। तो अब आप आराम से देख सकते हैं कौन किसी निश्चित समय में सबसे ज़्यादा चला, यानी उसकी, उसका जो वेग है वो सबसे अधिक है, उसकी चाल सबसे अधिक होगी। तो यहाँ पर कार ए की चाल कार डी से अधिक है, बिल्कुल गलत बात है ये, ऐसा तो है नहीं। कार बी सबसे धीमी चल रही है, ये बात सत्य है, बी सबसे धीमे चल रही है, है ना, क्योंकि इसने सबसे कम दूरी तय की है। कार डी की चाल सी से अधिक है, ये भी गलत है। कार सी सबसे धीमी है, ये भी गलत है। तो हमारा ऑप्शन बी करेक्ट है। ओके, क्वेश्चन नंबर नाइन ये है हमारे पास। तो यहाँ पे कौन सा ग्राफ एक समान गति का निरूपण करता है? एक समान गति का मतलब है एक समान गति जहां पर भी लिखी हो ये समझ जाना कि उसका जो वेग है वो एक समान है। अब एक समान वेग किसका है? एक समान वेग ऑप्शन ए में है। उसका कारण यह है कि दूरी और समय का जो ग्राफ है वो बिल्कुल लीनियर रेखा है। अगर मैं बात करूं ऑप्शन डी की, क्योंकि आप यहां पे बोलोगे सर ये भी तो एक सीधी रेखा है, लेकिन ऑप्शन डी में तो दूरी ये चल ही नहीं रहा है, ये तो बिल्कुल विराम अवस्था में है। अगर मैं ऑप्शन ए की बात करूं, हाँ यहां पर गतिमान अवस्था में है और जो इसका वेग है एक समान है। अब कैसे एक समान है? क्योंकि जो दूरी और समय का ग्राफ होता है, अगर आप इसका स्लोप निकालते हैं, इसका जो स्लोप जिसको हम I mean to say you know आपको स्लोप पता होगा, y two minus y one upon x two minus x one करके हम ज्ञात करते हैं। तो जब हमें ये हमें ज्ञात करना होता है तो जो सीधी रेखा होती है उसका एक जैसा निकलता है, उसका स्लोप बिल्कुल एक जैसा होता है, और इसी वजह से इसकी जो गति हर समय आएगी वो बिल्कुल एक जैसी ही आएगी, क्योंकि इसका स्लोप, इसकी ढाल एक जैसी है। तो दूरी और समय का जो ग्राफ एक सीधी रेखा है, ये एक समान गति को दर्शाता है। ओके, क्वेश्चन नंबर टेन, वेग समय ग्राफ की प्रवणता से प्राप्त होता है, यानी जो स्लोप वेलोसिटी टाइम का है वो हमें क्या देता है? तो वेग और समय का ग्राफ हमें त्वरण देता है, इसका ऑप्शन सी करेक्ट है, एक्सेलरेशन।
तो आपने पता, आपको पता होगा कि जब हमारे पास ग्राफ्स होते हैं इस तरह से कि ये टाइम है और ये वेलोसिटी है और इस तरह से कोई दूरी तय कर रहा है, तो हम क्या करते हैं, या यहाँ से एक कोई भी एक टुकड़ा ऐसे ले लो, तो यहाँ पर हम इसका स्लोप ज्ञात करते हैं इस तरह से, और फिर ये जब टी वन इसकी स्पीड है तो वेलोसिटी we one है, जब टी टू स्पीड है तो वेलोसिटी we to है। तो अगर हमें इसका त्वरण निकालना हो तो सीधे इसका हम इसका स्लोप यानी प्रवणता ज्ञात कर, कर लेते हैं। तो V two minus V one upon T two minus T one. V two minus V one को हम we minus you भी लिख देते हैं, आपने देखा होगा T two minus T one. But ये ध्यान रखना कि जो इसका, इसकी प्रवणता है, इसका स्लोप है, वो हमें त्वरण देता है। ऐसे आप वैल्यूज़ में निकाल सकते हैं। यानी अगर हमारे पास मान लो कि क्वेश्चन में ये है कि भाई ये वेलोसिटी है और ये टाइम है, ये दो सेकंड है, ये पाँच सेकंड है, और इसकी जो ये वेलोसिटी है ये टेन मीटर पर सेकंड है, ये ट्वेंटी मीटर पर सेकंड है, तो इसका त्वरण निकालो। तो सीधे इसका हम इसकी प्रवणता यानी स्लोप ज्ञात कर लेते हैं। तो twenty minus ten upon five minus two हो जाता है और ये टेन अपॉन थ्री आंसर आ जाएगा। इस तरह से कर लेते हैं, ठीक है ना। नीचे दिए गए प्रकरणों में से किसमें चली गई दूरी तथा विस्थापन के परिमाण समान होते हैं? तो चली गई दूरी और विस्थापन कब समान होते हैं? जब एकदम सीधी रेखा में कोई चलता है, एकदम स्ट्रेट लाइन। अब सीधी रेखा में कौन चल रहा है? पहला ऑप्शन है यदि कार सीधी सड़क पर गमन कर रही, ये तो पहले ही सही आ गया। दूसरा ऑप्शन है कार वृत्ताकार पथ पर गमन कर रही, बिल्कुल नहीं। लोलक यानी पेंडुलम इधर उधर गति कर रहा है, ये भी नहीं, क्योंकि पेंडुलम ऐसे चलता है तो ये सीधी रेखा तो है ही नहीं। पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा कर रही है, ये भी नहीं, क्योंकि पृथ्वी सूर्य की तो ऐसे परिक्रमा करती है। तो ऑप्शन ए करेक्ट है, ठीक है, सीधी रेखा में होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, किसी गतिमान वस्तु के लिए निम्नलिखित में से क्या शून्य हो सकता है? क्या चीज शून्य हो सकती है? औसत वेग बिल्कुल शून्य हो सकता है और विस्थापन शून्य हो सकता है। उसका कारण यह है कि विस्थापन शून्य होने, विस्थापन शून्य कब होगा? जब कोई वस्तु यहां से शुरू होके वापस घूम फिर के वहीं पे आ जाएगी, तो हम ये कहेंगे कि ये तो विस्थापन इसका जीरो है। कहीं भी आप कैसे भी चल रहे हो आप, और आप वापस में अगर वहीं पे आ गए जहां से आपने शुरू किया, तो विस्थापन जीरो हो गया है। दूरी यहाँ पे जीरो नहीं है, दूरी तो पूरा गिनना पड़ेगा ना कितना चला है, तो विस्थापन तो जीरो है, ये तो पक्की बात है। अब जो वेग होता है ये होता है विस्थापन बटे समय।
अब क्योंकि विस्थापन ही ज़ीरो हो गया है तो वेग भी ज़ीरो हो जाएगा फिर, क्योंकि ज़ीरो अपॉन समय तो ज़ीरो ही होगा ना। तो यानी पहला और फोर्थ ये करेक्ट है, तो option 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 C correct है। ओके ऑलराइट, तो आई होप ये सब आपको समझ आया होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, 10 मीटर प्रति सेकंड की चाल से चलती हुई गाड़ी पर ब्रेक लगाकर 20 सेकंड में रोक दिया जाता है, तो अवतरण ज्ञात कीजिए, यानी जो डिसेलरेशन है वो हमें ज्ञात करना है। तो यहाँ पे जो u है यानी प्रारंभिक वेग ये है 10 मीटर पर सेकंड, जो v है फाइनल, तो फाइनल तो रुक ही जाता है वो, टाइम दिया है 20 और हमें निकालना है अवतरण। पहली बात तो a निकालो, तो ये होता है v minus u upon t, I hope आपको ये पता होगा, zero minus ten upon twenty और ये माइनस टेन अपॉन ट्वेंटी आ जाएगा जो कि है minus zero point five metre per second square. अब आपको तुरंत लगेगा कि इसका ऑप्शन सी करेक्ट है, लेकिन नहीं, इसका ऑप्शन डी करेक्ट है। ऐसा क्यों है डी करेक्ट? तो ए आ गया है, यानी जो इसका एक्सेलरेशन है वो आ गया है minus zero point five metre per second square, लेकिन ध्यान रखना त्वरण नहीं पूछा है, अवतरण पूछा है, रिटार्डेशन पूछा है, एक्सेलरेशन नहीं पूछा है। तो जो अवतरण होता है यानी रिटार्डेशन होता है, ये होता है माइनस एक्सेलरेशन। इसका मतलब ये है कि हम यहाँ पर प्लस में लिखेंगे zero point five metre per second square. ध्यान रखना, अगर क्वेश्चन में पूछा होता कि त्वरण क्या है, अवतरण की केवल त्वरण यानी एक्सेलरेशन पूछा होता तो, तो हमारा यही आंसर आता, ऑप्शन सी करेक्ट होता। बट because retardation पूछा है तो रिटार्डेशन में हम माइनस साइन को हटा देते हैं, इसका ऑप्शन डी करेक्ट है। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, तो ये जो ग्राफ है इसमें हमें कुल दूरी ज्ञात करनी है कि कुल कितनी दूरी तय की गई है। ये जो ग्राफ है ये स्पीड और टाइम का ग्राफ है, तो यहाँ पर ये इतना ग्राफ है, यहाँ तक, यहाँ से यहाँ चल चुका है। तो इसके नीचे ध्यान रखना, ये जो पूरा है हमें इसका पूरा एरिया ज्ञात करना है, क्योंकि जो दूरी होती है एक ग्राफ के नीचे का पूरा एरिया होता है। अब ये एरिया कैसे निकलेगा, तो एक काम करते हैं, इसको हम एक तो ये आयत बना देते हैं इतना, और दूसरा ये ट्रायंगल तो है ही इधर वाला। तो जो आयत है इसका एरिया क्या होगा, तो आयत यहाँ पर इसकी है लंबाई 50 और चौड़ाई 5, देख सकते हैं ना, इसकी लंबाई 50 है और चौड़ाई 5 है। इसके अलावा जो ये ट्रायंगल है, ये जो त्रिभुज आप देख सकते हैं, इसका जो बेस है ये है 50 और जो इसकी हाइट है यहाँ से यहाँ तक कितना है, ये 30 में से 5 हटा दो, बचे 25। I hope ये बेसिक आपको समझ आ रहा होगा।
तो इस तरह से पूरा एरिया निकल जाएगा, यानी मैंने आयत का अलग निकाला है और ये त्रिभुज का अलग निकाला है। आयत का जो एरिया है इसका ये इतना है, लंबाई गुणा चौड़ाई, जो कि दो सौ पच्चीस आ, दो सौ पचास आ चुका है, और ये त्रिभुज का half into base into height ये 625, तो ये आ जाएगा 875 मीटर। ऑप्शन बी करेक्ट है। ओके, क्वेश्चन नंबर 15। तो यहाँ पर 1000 किलोग्राम द्रव्यमान की एक कार 10 मीटर पर सेकंड की वेग से गति कर रही है। यदि इसका वेग समय ग्राफ एक्स अक्ष के समांतर है तो 25 सेकंड के अंत में कार की गति ज्ञात कीजिए। देखो अच्छा क्वेश्चन है। पहली बात तो ये कि किलोग्राम का कोई लेना देना नहीं है इससे, तो ये तो इग्नोर करो। दूसरी बात यह है कि जो इसका ग्राफ है, और ग्राफ किसका ग्राफ, वेग और समय का जो ग्राफ है इसका, ये एक्स अक्ष के समांतर है, ये है, ये इसका ग्राफ है। तो एक बात ध्यान रखो, जब ग्राफ ऐसे है तो इसकी वेलोसिटी तो एक जैसी होगी ना, यानी इसकी वेलोसिटी तो बढ़ी नहीं रही, इसका वेग तो बढ़ ही नहीं रहा है। इसका मतलब ये है कि जो शुरू में वेग इसका था 10 मीटर प्रति सेकंड, 25 सेकंड के अंत में भी उतना ही वेग रहेगा, और इसका ऑप्शन सी करेक्ट है। ठीक है, 25 सेकंड के अंत में यही रहेगा। ऑलराइट, I hope ये बात आपको समझ आ गई होगी। और इसी के साथ ये वीडियो समाप्त होता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको यूज़फुल लगा होगा और आपकी एग्जाम की प्रिपरेशन में आपकी हेल्प करेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care.